Hello friends, welcome to my channel. आज मैं अपना किचन में आई हूँ आप लोगों के लिए एकदम फ्रेश garam masala बनाकर दिखाने के लिए। ये garam masala अगर आप एक बार बनाकर रख दीजिएगा एयर टाइट बोतल में तो आराम से एक डेढ़ साल रह जाएगा। कभी भी आप जब भी चाहें इसको निकाल कर यूज़ कर सकते हैं। चलिए अब देख लेते हैं इस garam masala में क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स डाला जाता है। धनिया मैं रख ली तीन बड़ा चम्मच, जीरा दो चम्मच, दो बड़ा चम्मच और शाह जीरा एक चम्मच मैं रख ली। गोलकी मैं रख ली डेढ़ बड़ा चम्मच, तेज पत्ता रख ली चार, हरी इलायची छोटी इलायची जो होता है दो बड़ा चम्मच, सिनेमन स्टिक जो है पाँच स्टिक मैंने रख लिया और चार बड़ी इलायची, लौंग ले ली दो बड़ा चम्मच और जावित्री तीन जावित्री लेने से हो गया और आधा जायफल मैं रख ली। फूल चक्री जो बोलते हैं स्टार एनीस दो रख ली और ये मैंने रख लिया लाल मिर्च, लेकिन मैं दूंगी नहीं, और सौंफ एक चम्मच और सौंठ डेढ़ चम्मच। लाल मिर्च, सौंफ और सौंठ पाउडर जो है ये ऑप्शनल है, आप दे भी सकते हैं नहीं भी दे सकते हैं, मैंने नहीं दिया। अब सब मसालों को भूनना है, इसलिए मैं कढ़ाई गैस पर चढ़ा के गरम होने पर धनिया डाल दी। उसके बाद जीरा, फिर शाह जीरा, थोड़ा सा चलाने का बाद उसमें मैं काली मिर्च डाल दी। अब इसे थोड़ा देर भूनना होगा। मसालों भूनते वक्त गैस को मीडियम फ्लेम में ही रखना ठीक रहेगा, नहीं तो थोड़ा सा भी ज़्यादा फ्राई हो जाएगा तो मसालों का स्वाद बिगड़ जाएगा। मसाला भूनते भूनते करीब पाँच मिनट हो गया है। बहुत अच्छा सुगंध आ रहा है मसालों का। अब मैं मसालों को एक थाली में उतार दी। अब मैं बाकी जितना मसाला है उसे भून लूँगी। फिर से कढ़ाई में मैं तेज़पत्ता पहले डाल दी, फिर दालचीनी को थोड़ा छोटा छोटा टुकड़ों में तोड़कर डाल दी और फिर बड़ी इलायची और छोटी इलायची भी डालकर अब लौंग डाल रही हूँ। अब स्टार एनीस दो डाल दी।
और ये जो है जावित्री है, जिसे मैं छोटा छोटा तोड़कर डाल दी और एक जायफल है आधा, सब मैं डालकर अब भूजूँगी धीरे धीरे। भूजते भूजते करीब पाँच छः मिनट हो चुका है। अब बहुत अच्छा सुगंध आ रहा है गरम मसालों का। अब मैं उतार दूँगी। गरम मसाला उतारने का बाद चार पाँच मिनट हो गया है और ये पीसने लायक ठंडा हो गया है। अब मैं मिक्सी में पीस लूँगी। मिक्सी में ये मसाला पीसते वक्त एक दो बार देख देख के थोड़ा सा चलाना होगा। बीच बीच में चम्मच से थोड़ा अंदर चला चला के ये पीस लेना होगा। देखिए, अब पूरा दो तीन बार पीसने का बाद एकदम फर्स्ट क्लास garam masala पीस के तैयार हो गया है। अब मैं इसे एक जार में, कांच का जार में स्टोर कर लूँगी और जब भी ज़रूरत होगा तभी इस्तेमाल करूँगी। ओके फ्रेंड्स, आज यहीं पर मैं अपना वीडियो समाप्त कर रही हूँ। अगर आपको garam masala बनाना हो तो इसी तरह बनाइएगा तो मेरे ख्याल से आपको बहुत अच्छा garam masala मिलेगा। अगर मेरा चैनल में आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन दबाकर शेयर कर दीजिएगा प्लीज़।